क्या आप गर्बदारन की कोशिश कर रहे हैं और प्रेगनेसी नहीं आपा रही हैं? तो इस वीडियो के जरीए हम ये जानेंगे कि नी संतानता के कारण क्या-क्या हो सकते हैं मैं डॉक्टर जास्मिन सालकर, कंसल्टन रीप्रोड़क्टिव मेडिसिन और क्लिनिकल हिट हिग्डे फर्टिलिटी मलक पेट प्रांसे नीह संतानता के लिए स्त्री और पुरुष दोनों equally responsible होते हैं नीह संतानता के स्त्री साइट से पहले हम देखते हैं कि क्या कारण हो सकते हैं अगर स्त्री की महावारी सही समय पे ना आ रही हो मतलब अगर आपके पीरेड्स irregular है तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो एग हर महने में तयार होना चाहिए और ovulation होना चाहिए वो सही टाइम पे नहीं हो रहा है और अगर ovulation सही टाइम पे ना हो पा रहा हो तो आपका फर्टाइल पीरेड कौन सा है मतलब कि जिस समय में आपने husband और wife साथ में रहने से प्रेगनेंसी चांसेज बढ़ते हैं यह आप फर्टाइल पीरेड आपका नहीं पता कर पाएंगे तो इर्रेगिलर साइकल्स होना यह एक इनफर्टिलिटी का कारण हो सकता है अब इर्रेगिलर साइकल्स के कही कारण होते हैं सबसे पहला और कौमन कारण है PCOS अगर महिलाओं में PCOS का प्राबलम है तो उनके पीरेड इर्रेगिलर हो सकते हैं इर्रेगिलर पीरेड का दूसरा कारण होता है अगर ओवेरियन एजिंग पहले हो रहा हो समय से पहले हो रहा हो मतलब ओवरीज में अंडो की संख्या उमर से पहले कम हो रही हो तो ऐसे situation में भी पीरेड्स इर्रेगिलर हो जाते हैं तीसरा अगर किसी वज़े से बॉड़ी में hormonal disturbances हो जैसे thyroid बढ़कर हो या prolactin levels बढ़के हो तो ऐसे situation में भी पीरेड्स इर्रेगिलर हो जाते हैं कई महिलाएं मोटा पे की वजह से भी उनके पीरिट्स सही टाइम पे नहीं आते हैं तो बजन जैसे जादा रहना अच्छा नहीं है वैसे ही कुछ महिलाएं जो बहुत पतली होती है जिनका BMI बिलो 19 होता है ऐसे लोगों में भी पीरिट्स इर्रेगिलर पाए जाते हैं के पता करें प्रेगनेंसी नहीं आने का दूसरा कारण ट्यूब्स में हो सकता है अगर आपके ट्यूब्स किसी वजह से प्रीवेस इंफेक्शन की वजह से या प्रीवेस कोई सर्जरीस की वजह से ब्लॉक हो तब भी प्रेगनेंसी नाच्रली नहीं आता है तीसरा अगर premature ovarian aging हो रहा हो मतलब अगर आपके ovaries में अंडो का number उमर के पहले कम हो जाए आपका AMH level कम हो जाए तब भी pregnancy naturally आने में मुश्किल हो सकती है चौथा reason होता है कि अगर आपके बच्चेदानी का जो lining होता है यानि कि गरभाशय का जो endometrium होता है अगर endometrium में किसी infection की वज़े से या previous कोई abortion की वज़े से damage हुआ हो तब भी pregnancy आने में मुश्किल हो सकता है कुछ महिलाओं में endometriosis ये condition होती है जिसकी वज़े से infertility हो सकती है कुछ महिलाओं में fibroids होते है जो कि बहुत बड़े size के होते है multiple होते है जिसकी वज़े से भी हमारे tubes और ovaries का relationship alter होकर pregnancy आने में मुश्किल हो सकती है तो ऐसे कुछ कारण है जो महिला की तरफ से हो सकते है लेकिन जैसे महिलाओं की तरफ से infertility के कारण होते है उसी तरह पुरुशों में भी कुछ कारण हो सकते है अगर पुरण पुरुशों का वीरियम शुक्रानों का संख्या कम हो या फिर उसकी गती शीरता कम हो या स्पर्म का नॉर्मल शेप कम हो ऐसे सिचुएशन में भी नाच्रली प्रेगनसी आने में मुश्किल हो सकती है और ये स्पर्म के तीन जो एहम पारामीटर्स है ये किस वजह से इसके एक जो कम होते है या डिफेक्टिव होते है इसके कई कारण होते है सबसे पहला हमारा unhealthy lifestyle, unhealthy food consume करना, smoking, alcohol, हमारा exercise regularly ना करना, stress की वजह से कुछ लोगों की night shifts होते है तो ऐसे situation में भी sperm parameters alter हो जाते है कुछ पुरुशों में अगर hormones किसी वजह से disturb हो जाए, hormonal imbalance हो जाए, तो ऐसे situation में भी sperm factors alter हो जाते है तीसरा, अगर diabetes thyroid control में ना हो, तो ऐसे situation में भी sperm का production कम होता है और उनकी motility यानि गती शीलता और normal shape पे असर पड़ता है अगर पुरुशों में भी मोटा पा हो या उस वजह से उनका sugar BP control में ना हो, तब भी sperm factors alter हो सकते है तो पुरुशों के तरफ से pregnancy ना आने के ये कुछ कारण होते है